Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Joe Bidden के बारे में और स्पेशली यूएस के इलेक्शन के इलेक्शन में। सो यूएसए में अभी प्रेसिडेंट के इलेक्शन हो रहे हैं। सो ये टू सो जो डेमोक्रेटिक के डेमोक्रेटिक पार्टी के जो कैंडिडेट हैं वो जो जो कि Joe Bidden है जिनका नाम, वो 264 मतलब उन पर रुक गए हैं। और जो donald trump है जो अभी प्रेसिडेंट भी हैं और जो कैंडिडेट भी हैं वो टू टू हंड्रेड फोर्टीन पर रुक गए हैं। और इस, अगर यूएसए के प्रेसिडेंट अगर किसी को बनना है तो उसको 270 टच करना पड़ेगा, जो कि एक मैजिकल वर्ड मैजिकल नंबर है। सो सो अभी जो यूएसए की जो पॉलिटिक्स है सो अभी यहीं पर ही रुक गई है। सो, आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे Joe Bidden के बारे में कि what if Joe Biden elect as a president of USA. So अगर Joe Bidden Joe Biden अगर यूएसए के प्रेसिडेंट elect हो जाते हैं तो इससे वर्ल्ड और इंडिया पर क्या अफेक्ट पड़ेगा, मतलब कैसे वो इंडिया को अफेक्ट करेंगे या उनका बनना अच्छा है तो उनके प्रोस और कॉन दोनों जानेंगे कि उनकी आइडियोलॉजी क्या है। और बाद में इस इलेक्शन में जानेंगे कि जो डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक रिपब्लिकन पार्टी हैं आखिर में डिफरेंस है, because जो हम donald trump हैं वो रिपब्लिकन पार्टी से बिलोंग करते हैं और जो जो Joe Bidden Joe Biden है वो डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते हैं। सो, इस वजह से इन दोनों की इन दोनों पर्सनैलिटी की जो आइडियोलॉजी है वो थोड़ी चेंज हो जाती है। सो, जानिए इसको इस इलेक्शन में। और इसके बाद जानिए यूएस कांग्रेस। यूएस कांग्रेस ऐसे इस तरह का लाइक जो इंडिया में हमारे जो पार्लियामेंट है सेम ऐसे ही यूएसए में पार्लियामेंट को वहाँ पर कांग्रेस बोला जाता है। सो, जानिए इसके बारे में और इस लेक्चर में। सो, ये ये पिक्चर है यूएस के पार्लियामेंट की जिसको बोला जाता है यूएस का कांग्रेस। सो यूएस में पार्लियामेंट को बोला जाता है कांग्रेस, जिसको नाम कांग्रेस है, याद रखना। सो इस कांग्रेस में आप कांग्रेस में इंडिया के पार्लियामेंट की तरह ही लोकसभा राज्यसभा होती है जिसको the senate बोला जाता है और the house of representative बोला जाता है। सो, ये दो हाउस हो गए, हाउस जिनको बोला the senate and the house of representative. So इस चीज़ को याद याद रखना। सो donald trump जान दोनों पर्सनैलिटी के बारे में जान लेते हैं because ये दोनों कैंडिडेट हैं इस बार यूएस के प्रेसिडेंट इलेक्शन की वजह से। और जो donald trump हैं वो अभी प्रेसिडेंट भी हैं यूएसए के। सो बारे में जो donald trump वो फोर्टी फिफ्थ यूएस के प्रेसिडेंट हैं, currently president of United State, जो फोर्टी फिफ्थ के नंबर के प्रेसिडेंट हैं यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। और before entering politics he was the businessman and television personality, मतलब वो पॉलिटिक्स में आने से पहले वो एक बिजनेसमैन थे और टेलीविजन पर्सनैलिटी थे।
और वो रिपब्लिकन पार्टी से बिलोंग करते हैं। तो इस चीज़ को याद रखना कि donald trump रिपब्लिकन पार्टी से बिलोंग करते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। और देन फिर जो बाइडन जो कि कैंडिडेट हैं डेमोक्रेटिक पार्टी के। सो इनका पूरा नाम जोसेफ रोबिनेट बाइडन जूनियर है, जो कि अमेरिकन पॉलिटिशियन है who serve the forty seventh vice president, मतलब वो वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं यूएसए के under the tenure of Barack Obama. मतलब बराक ओबामा के अंडर जो, जो 2009 से लेके 2017 तक थे वो उनके अंडर वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं यूएसए के। और he is a member of the Democratic Party, जो बता दिया कि डेमोक्रेटिक पार्टी के मेंबर हैं और जो कैंडिडेट हैं। और ही serve as a United States senator for the Delaware from the 1973 to 2000। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये है कि वो इस जो स्टेट है वहाँ पर उसके वहाँ से स्टेट सेनेटर है, बस इतना याद रखना, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। देन इसके बाद डिफरेंस क्या है कि डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी में जो ये दो पार्टी काफ़ी ज़्यादा यूएसए की पॉलिटिक्स में उनका मतलब रोल काफ़ी ज़्यादा होता था। सो इस चीज़ को देखते हुए आखिर इनमें डिफरेंस क्या है कि डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी। सो सो इसमें जो डेमोक्रेटिक पार्टी होती है जो यूएसए की, वो world oldest active political party है, मतलब वो ओल्डेस्ट और एक्टिव पॉलिटिकल पार्टी, इस चीज़ उस पॉइंट को याद रखना, ओल्डेस्ट भी है वो एक्टिव भी है, मतलब वो अभी भी पॉलिटिक्स में है। और इसके आगे it is a main rival party to Republican party, और जो इसकी जो मेन राइवल पार्टी कौन सी है, रिपब्लिकन पार्टी, जो अभी दोनों के बीच में इलेक्शन चल रहा है, रिपब्लिकन प्लस डेमोक्रेट। देन इसके बाद Democrats are more align towards a liberal philosophy, मतलब ये डेमोक्रेट्स वो लिबरल फिलोसफी के ज़्यादा मतलब वो मानते हैं, और डेमोक्रेट आर लेफ्ट लीनिंग, और उनको बोला जाता है कि वो लेफ्ट लीनिंग है या लेफ्टिस्ट बोला जाता है। Also also Republican follow conservative and right leaning ideology, और जो रिपब्लिकन होते हैं वो उनको रिपब्लिकन को बोला जाता है कि वो कंजर्वेटिव नेचर के हैं और राइट लीनिंग मतलब राइट विंग को बोला, राइट राइटिस्ट बोला जाता है। सो ये चीज़ याद रखना कि जो राइट जो रिपब्लिकन होते हैं वो कंजर्वेटिव होते हैं, जो डेमोक्रेटिक हैं वो थोड़े लिबरल लिबरल किस्म के होते हैं, मतलब लिबरल माइंड के हो गए जो आज की सोच ज़्यादा रखते हैं इसी वजह से। सो सो याद रखना कि donald trump किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, donald trump करते हैं रिपब्लिकन पार्टी से, और जो बाइडन है डेमोक्रेटिक पार्टी से। देन इसके बाद जो डेमोक्रेटिक हैं वो ज़्यादातर डेमोक्रेटिक एडवोकेट स्ट्रिक्टर लॉ, मतलब जो गन लॉ हैं जो यूएसए में, वो उनको बोलते हैं कि जो गन लॉ, गन के जो लॉ हैं वो और ज़्यादा स्ट्रिक्ट होने चाहिए, बिकॉज जो अभी जो काफ़ी टाइम पहले यूएसए में ऐसे काफ़ी सारे इंसिडेंट हो चुके हैं गन के वाले, गन की वजह से कि लोग वहाँ पर गन की वजह से शूट ज़्यादा कर देते हैं। तो इसी चीज़ को देखते हुए जो डेमोक्रेट्स हैं, जो डेमोक्रेट्स के जो लीडर हैं वो बोलते हैं कि गन्स के जो लॉ हैं वो यूएसए में थोड़ा और स्ट्रिक्टर होने चाहिए। बट इस पर उस डिसीजन को वो रिपब्लिकन है वो डिफेंड करते हैं, बोलते हैं कि और उसको और वो बोलते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, और डेमोक्रेट जो रिपब्लिकन्स हैं are not favour of the stricter gun, और बोलते हैं कि जो गन्स के लॉ हैं वो स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट ही रहने चाहिए।
मतलब स्ट्रिक्ट नहीं होने चाहिए, वो उनकी फेवर में बोलते हैं स्ट्रिक्ट लॉ के, मतलब स्ट्रिक्ट लॉ के नहीं, गन लॉस के। सो इसके बाद जो डेमोक्रेट्स हैं, Democrats believe that the threat of climate change, और जो डेमोक्रेट्स हैं वो बात करते हैं क्लाइमेट चेंज के बारे में, बट जो रिपब्लिकन है वो क्लाइमेट चेंज के बारे में इतनी ज़्यादा बात नहीं करते। सो इसी वजह से जो donald trump हैं, इसी वजह से जो पेरिस क्लाइमेट चेंज की जो डील थी उससे यूएसए को पुल आउट कर लिया कर लिया गया था, बिकॉज जो रिपब्लिकन है वो इतना क्लाइमेट चेंज के बारे में बात नहीं करते। सो इसी वजह से therefore the action need to be taken to mitigate the negative impact of climate. So इसी वजह से वो जो डेमोक्रेट है वो बोलते हैं कि हमें क्लाइमेट के इनके अगेंस्ट में ऐसे एक्शन लेने चाहिए ताकि जो क्लाइमेट की वजह से जो इम्पैक्ट चल रहा है, पड़ रहा है दुनिया पर और स्पेशली यूएसए पर भी, इस चीज़ को देखते हुए कुछ ऐसे एक्शन लेने चाहिए। बट जो रिपब्लिकन है वो मना करते हैं। इसी वजह से रिपब-, इसी वजह से जो donald trump है उन्होंने पेरिस क्लाइमेट जो डील थी उसे पुल आउट कर लिया था यूएसए को। बट रिपब्लिकन अपोजिट, जो ऐसे मैंने बताया कि रिपब्लिक अपोज करते हैं। देन इसके बाद जो डेमोक्रेटिक्स हैं, Democrats can be considered to favour friendly immigration. जो डेमोक्रेट हैं, जो जिसमें Joe Biden जैसे बिलोंग करते हैं, वो इमिग्रेशन तो पॉलिसीज हैं, जो इमिग्रेशन पॉलिसी हैं या जो इमिग्रेशन के लिए काफ़ी थोड़ा सॉफ्ट अपना इमेज है उनके। बट जो रिपब्लिकन है वो बोलते हैं कि इमिग्रेशन पॉलिसी के थोड़ा वो अगेंस्ट है। इसी वजह से जो यूएसए और जो मैक्सिकन के बीच में जो वॉल बननी है, जिसको the great wall of Mexico USA बोला जाता है, ताकि जो मैक्सिकन की, जो मैक्सिको की तरफ से जो माइग्रेशन जो चल रहा है यूएसए की तरफ जाके, अगर वॉल बन जाएगा यूएसए और मैक्सिको की तरफ से, मैक्सिको के बीच में, तो जो माइग्रेशन जो हो रहा है, जो लोग यूएसए की तरफ आना वो नहीं आ पाएंगे। सो इसी चीज़ की वजह से जो donald trump है वो एक वॉल, जो ये वॉल मतलब दीवार खड़ी करना चाहते थे। सो इस चीज़ को याद रखना। सो donald trump से पहले यूएसए के प्रेसिडेंट थे ओबामा, मतलब Barack Obama. So Barack Obama के अंडर इंडिया और यूएसए की रिलेशन काफ़ी ज़्यादा हाइक पर गए और ट्रंप के आने के बाद, donald trump के आने के बाद भी इंडिया और यूएसए के रिलेशन काफ़ी हाइक पर गए। बट जो इसमें आप मैं थोड़ा ब्रीफ में थोड़ा मोटा मोटा बता देता हूँ कि जो इंडिया और यूएसए के जो रिलेशन है वो सन दो हज़ार सब वो सन दो हज़ार से ही थोड़ा आने लगे, मतलब सन दो हज़ार से थोड़ा उनके बीच में और, और गैप डीपली थोड़ा इंगेज होने लगे इंडिया और यूएसए, बिकॉज सन दो हज़ार से पहले इंडिया, इंडिया ने अपने यहाँ न्यूक्लियर टेस्ट किया। सो न्यूक्लियर टेस्ट की वजह से ही, मतलब न्यूक्लियर टेस्ट की वजह से ही यूएसए ने इंडिया पर, इंडिया के ऊपर सैंक्शन लगा दिया। सो इन सैंक्शन की वजह से इंडिया की जो पॉल, इंडिया की जो इकोनॉमी है वो थोड़ा डालमडोल करने लगी, मतलब थोड़ा श्रिंक होने लगी। बट जो दो सन दो हज़ार के आसपास में, सन दो हज़ार के आसपास में इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर कौन थे, अटल बिहारी वाजपेयी। सो अटल बिहारी वाजपेयी की जो मतलब काफ़ी सारी विजिट की उन्होंने यूएसए में। सो, सो इन विजिट की वजह से यूएसए ने थोड़ा मतलब सॉफ्ट रुख अपनाया इंडिया की तरफ है। बट मतलब अपनाया। और इसके बाद में एक मेन इंसिडेंट होता है जो कि कि दो हज़ार के बाद में यूएसए में एक अटैक होता है नाइन इलेवन। सो नाइन इलेवन के बाद प्लस इंडिया में भी अटैक होता है parliament attack. So parliament attack और नाइन इलेवन का जो अटैक है, सो ये दोनों अटैक की वजह से मतलब इंसिडेंट की वजह से इंडिया और यूएसए के बीच में थोड़ा और मतलब मतलब इनके रिश्ते और थोड़ा और मजबूत होने एंड और because जो इससे पहले इंडिया से पहले जो यूएसए पाकिस्तान को सपोर्ट करता था, सो नाइन नाइन इलेवन अटैक की वजह से, इंसिडेंट की वजह से यूएसए पाकिस्तान को सपोर्ट करना बंद कर दिया और प्लस जो फंडिंग देता था पाकिस्तान को वो भी बंद कर दिया। और इसी वजह से यूएसए ने और यूएसए ने टेररिज्म पर और बोलना स्टार्ट कर दिया। सो इसी वजह से ये दो इंसिडेंट यूएसए और इंडिया की जो रिलेशन, बायलैटरल रिलेशन है, उनसे उनको और इन, इन इंसिडेंट की वजह से थोड़ा और पुश मिला। सो ये चीज़ याद रखनी पड़ेगी। सो अंडर द ओबामा, सो इसके बाद अंडर द ओबामा में जो क्या इतना इम्पोर्टेंट थे, सो जो ओबामा की जो ओबामा जब प्रेसिडेंट बने थे, so after the US India civil nuclear agreement, जो मतलब इसको बोला जाता है इंडो यूएस न्यूक्लियर डील, मतलब इनके ही अंदर हुई थी Indo US nuclear deal. So इस न्यूक्लियर डील के अकॉर्डिंग मतलब जो एनएसजी के जो नेशन थे उन्होंने इंडिया को एक वेवर वेवर ग्रांट किया। सो इसमें इंडिया को वो मतलब जो उनको जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में जो कंपोनेंट मिलते हैं, जो चीज़ें मिलती हैं, वो उनको एक्सेस करने को मिलेगा इंडिया को। सो ये इंडो यूएस न्यूक्लियर डील का एक पार्ट था। और बल्कि इसके और, इस, और एक और भी चीज़ थी कि इंडिया ने न्यूक्लियर प्रोलिफ जो न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन जो ट्रीटी है वो साइन नहीं कर रही थी, बट इस सो बिकॉज इस चीज़ का मतलब ये है कि इंडिया जो इंडिया फ्री है, मतलब India free to make nuclear weapon. So treaty का मतलब ये है कि इंडिया फ्री है, अगर इसने इंडिया ने ये ट्रीटी साइन नहीं करी, सो इसी चीज़ की वजह से इंडिया फ्री भी है कि वो न्यूक्लियर वेपन्स भी क्रिएट या बना सकता है। देन इसके बाद सो, इसके बाद अंडर द ट्रंप के मतलब ट्रंप के अंदर यूएसए की प्रेसिडेंसी के अंदर उनके बीच में ही काफ़ी सारी चीज़ें हुई, इंडिया के बीच में यूएसए के बीच में, लाइक काफ़ी सारे मेजर डिफेंस पैक्ट साइन किए इंडिया ने, लाइक कोमकासा हो गया, बेका हो गया, बेका तो अभी हाल फिलहाल में ही साइन किया था इंडिया ने यूएसए के साथ। दैट इसके बाद जो both countries are member of Quad group, मतलब क्वाड ग्रुप बनाए जिसमें यूएसए, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान, ये चार कंट्रीज हैं, उन चार कंट्रीज को मिला के ये ग्रुप बनाया गया। देन डीप मिलिट्री पार्टिसिपेशन इन दोनों कंट्रीज के भी, लाइक वज्र प्रहार हो गया, मालाबार एक्सरसाइज हो गया, युद्ध अभ्यास हो गया, ये तीन एक्सरसाइज जो इंडिया यूएस करती है। और मालाबार एक्सरसाइज में तो ऑस्ट्रेलिया और जापान भी हैं। सो इन चीज़ को देखते हुए डीप मिलिट्री पार्टिसिपेशन भी है जो अंडर द डोनाल्ड ट्रंप के में भी है, और बाइक की उन्होंने ये भी है। बट कुछ चीज़ें ऐसे भी हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने काफ़ी अच्छी की थी, लाइक जो प्रेसिडेंट ट्रंप की जो मतलब जो हिस्ट्री में था कि यूएसए का कोई पहला प्रेसिडेंट ऐसे थे जो कि मतलब इसमें लिखा है कि ये न्यूज़ का न्यूज़ का एक कटआउट है कि President Trump becomes the first president to step inside the North Korea. मतलब ऐसे फर्स्ट प्रेसिडेंट थे जो नॉर्थ कोरिया गए थे और उन्होंने किम जोंग उनसे भी मुलाकात की थी। सो ऐसे पहले प्रेसिडेंट थे। सो ये काफ़ी हिस्टोरिक मूवमेंट था। Then इसके बाद अगर talk about the America first वाली, बट वो काफ़ी सारे हमें मतलब वो मतलब अमेरिका को मतलब अमेरिका को नेशनलिज्म बताओ लाइक लोकलिज्म काफ़ी ज़्यादा फैलाते थे। उनमें एक ये था कि अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी के बारे में ज़्यादा बोलते हैं कि मतलब सारी चीज़ अमेरिका में करो, बिजनेस अमेरिका में हो, प्रॉफिट भी ज़्यादा से ज़्यादा अमेरिका को हो। लाइक लाइक वो प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसीज़ को ज़्यादा फेवर करते थे। लाइक जो यूएसए की जो कंपनी थी उनको ज़्यादा बेनिफिट मिला in compare other country like, and इसके अलावा वो नेशनलिज्म को ज़्यादा फोकस करते थे। सो ये सारी चीज़ें वो प्रेसिडेंट ट्रंप करते। बट और इसके अलावा उनके और कुछ policy like tax cut for the company and individual help in economic growth, उन्होंने काफ़ी सारे टैक्स कट कर दिए ताकि जो कंपनीज है या इंडिविजुअल है उनको काफ़ी सारी चीज़ें हेल्प हेल्पफुल मतलब सिर्फ इस चीज़ वजह इसी चीज़ को देखते हुए वो इकोनॉमिक ग्रोथ ज़्यादा होने लगी, मतलब ज़्यादा ऐसा उन्होंने सोचा। Then the employment, जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट थी वो काफ़ी लो हुआ under the donald trump, but ये सारी अंडर एम्प्लॉयमेंट जो काफ़ी कम हुआ था, बट जब तक कोविड नाइन्टीन नहीं आ गया तब तक अनएम्प्लॉयमेंट रेट तो कम था। बट और चीज़ को अभी उन्होंने फोकस किया, लाइक जो ट्रेड डेफिसिट को है, ट्रेड डेफिसिट का जो गैप था इन जो यूएसए और चाइना के बीच में, उस चीज़ को देख लिया, बाकी अदर कंट्रीज़ के बीच में ही ट्रेड डेफिसिट था यूएसए का। सो इस चीज़ को देखती हुए उन्होंने काफ़ी सारे लगाए मतलब कदम उठाए। बट कुछ काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी थी जो प्रेसिडेंट ट्रंप की ठीक नहीं थी। लाइक उन्होंने यूनेस्को से यूएसए को बाहर कर लिया, यूएनएचआरसी से यूनेस्को को बाहर कर लिया, और जो पेरिस क्लाइमेट डील थी उससे भी यूएसए को बाहर कर लिया, जो उसको बाहर कर लिया, जो कि ये ऐसा एग्रीमेंट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है work on the environmental protection, मतलब एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन को देखने के लिए की वजह से देखने के लिए डील थी। सो इसी बट उन्होंने यूएसए को इससे भी बाहर कर लिया, एज ए रेग्रेसिव स्टेप उनको बोला जाता था। Then United State withdraw from the joint comprehensive plan of action, जिसको ईरान न्यूक्लियर डील बोला जाता है, उससे भी यूएसए को बाहर कर लिया। और ये जो डील थी बराक ओबामा के टाइम पे काफ़ी इंपॉर्टेंट मांगे मानी जाती थी। सो इस चीज़ की इसी सो because इस चीज़ डील की वजह से ही ईरान पर थोड़ा लगाम लगाया था, और वो जो अपने जो अपने यहाँ जो न्यूक्लियर टेस्ट कर रहा था वो एक लिमिट में कर रहा था। बट इस चीज़ बट इस बट जो ये डील है, इस डील के ख़त्म होने पर ही ईरान पर थोड़े सैंक्शन लगे, बट अब वो फ्री हो गया, फ्री होके अपने यहाँ न्यूक्लियर टेस्ट कर रहा है। सो ये काफ़ी ये मतलब प्रो कॉन्स माना जाएगा ये प्रेसिडेंट ट्रंप का। Then इसके बाद स्टार्ट ट्रेड वॉर, मतलब उन्होंने ट्रेड वॉर स्टार्ट कर दी चाइना के साथ to minimise the trade deficit, मतलब जो यूएसए का जो ट्रेड डेफिसिट है चाइना के साथ उसको कम करने के लिए चाइना के साथ उन्होंने ट्रेड वॉर स्टार्ट कर दी, जो कि जो trade war which affected many businesses and hence the global economy. और जो ट्रेड वॉर की वजह से वो काफ़ी सारे बिजनेसेस को हैम्पर कर रही थी, और बिजनेस के अलावा ग्लोबल इकोनॉमी थी वो भी सफ़र कर रही थी इस ट्रेड वॉर की वजह से।
Also Trump is failed in controlling COVID nineteen outbreak in USA. USA में जो कोविड नाइन्टीन का आउटब्रेक था वो सबसे ज़्यादा वर्ल्ड में देखा जाए तो यूएसए में था। सो, उसको कंट्रोल करने में वो फेल रहे प्रेसिडेंट ट्रंप। सो एक ये पॉइंट था। Then इसके अलावा Trump is Trump is against liberal migration policy. जो माइग्रेशन इमाइग्रेशन की जो पॉलिसीज हैं उनको लिबरल करने के अगेंस्ट में थे। So this is affecting the employment of immigration also IT companies in USA. So इस, इस, इस चीज़ के स्टेप की वजह से वो काफ़ी सारे जो एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट हैं इमिग्रेशन और ऑल्सो IT company उसको इफेक्ट कर रही थी यूएसए में। तो ये सारे उनके पॉइंट्स है जो ट्रंप के अगेंस्ट में थे। Then इसके बाद एक बड़ा इलेक्शन से पहले एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा मूवमेंट हुआ था यूएसए में रेसिज्म ऑफ वाइट सुप्रीमेसी को लेके, ब्लैक लिव्स मैटर। मतलब इसमें एक आदमी की डेथ हो गई थी पुलिस कस्टडी में या पुलिस की वजह से, पुलिस ऑफिसर की वजह से। सो ये मूवमेंट काफ़ी बड़ा हो गया यूएसए की जस्ट इलेक्शन से पहले। और ये ब्लैक लिव्स मैटर के जो ब्लैक लिव्स मैटर है वो काफ़ी मतलब सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। सो इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर प्रेसिडेंट ट्रंप का काफ़ी सारा क्रिटिसिज्म हुआ। सो रेसिज्म ऑफ वाइट सुप्रीमेसी को लेके भी ट्रंप की टर्म में जो हुआ वो काफ़ी सारा क्रिटिसिज्म हुआ। सो ये चीज़ को देखते हुए भी यहाँ पर देखा। बट अगर if Joe Biden अगर वो elect हो जाते हैं तो उनकी आइडियोलॉजी को देखते हुए आगे, देखते हुए आगे उनकी इन फ्यूचर क्या हो सकता है। सो बाइडन जो है have the leverage, उनको एक, उनके पास एक ऐसे leverage because Biden have, have a key player of administration foreign policy agenda under the Obama presidency. मतलब इसका ये है कि उनके पास ऑलरेडी लीवरेज है because Obama के एडमिशन के टाइम पे वो एक की प्लेयर थे फॉरेन पॉलिसीज़ में, because वो वाइस प्रेसिडेंट थे और, और वो, वो फॉरेन पॉलिसीज़ को संभाल रहे थे, इसी वजह से उनके पास एक तो लीवरेज है। Then जो बाइडन प्लान टू है उनकी, जब उनकी ऑफिशियल साइट पर जाओगे तो वहाँ पर काफ़ी सारे बॉक्स बने, उन काफ़ी सारे बॉक्स में लिखा हुआ कि the Biden plan to this, the Biden plan to this. So उनमें से एक ये है कि the Biden plan to end our gun violence epidemic. So उन्होंने इस, इस इंसिडेंट को बोला है कि एपिडेमिक, एपिडेमिक का मतलब जो चीज़ किसी एक कंट्री में लोकल ही है। सो गन वॉयलेंस को उन्होंने एपिडेमिक बोला। सो ये उनका प्लान गन वॉयलेंस पर भी है। सो उसको, उसको भी वो फोकस करते हुए चल रहे हैं। Then इसके बाद Biden announce reform in the H one B visa system. So H one B visa system पर भी वो अपने रिफॉर्म्स लाने चाहेंगे। उन्होंने अनाउंस किया कि वो अगर elect होते हैं तो एच वन बी वीज़ा जो कि पॉलिसी है उसको, उसमें भी वो अपने रिफॉर्म लाने चाहिए, जो कि काफ़ी हेल्पफुल होगा इंडियंस को। इंडियंस के लिए तो काफ़ी स्पेशली हेल्पफुल होगा, बाकी अदर्स कंट्रीज़ के पीपल के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा।
देन बट इसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं कि बाइडन की अगेंस्ट में जा रही हैं। अगेंस्ट में क्या, बाकी अदर कंट्रीज के अगेंस्ट में, स्पेशली, स्पेशली इंडिया के बाहर, like Biden against the strongly against the Indian government का एक्शन जो किया था जे एंड के में 370 जब हटाई गई थी, तो 370 हटाने के बाद में बाइडन काफ़ी अगेंस्ट थे इस मूव के बारे में जो इंडियन गवर्नमेंट ने लिया था 370 हटाने का। सो इस चीज़ की मूव के अगेंस्ट में जब जो बाइडन है, सो इस चीज़ को याद माइंड में रखना। Then also so disappointment regarding C A A and N R C. So India में जो सी ए ए और एन आर सी वाला सिस्टम चल रहा है, तो इसी चीज़ को, इसी से भी जो बाइडन काफ़ी खफा है। सो ये भी चीज़, सो एक ये पॉइंट है और इससे वजह से इंडिया में थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट जा रहा है जो बाइडन का। देन इसके अलावा these action are supported by the Trump administration. But ये जो, जो एक्शन जो लिए गए थे इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा तो ये सपोर्ट में किए गए थे, बट ये जो एक्शन बाइडन के द्वारा नहीं सपोर्ट में थे, सो ये थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट जा रहा है इंडिया में जो बाइडन का। सो इसी चीज़ को देखते हुए उन्होंने काफ़ी सारे ऐसे काफ़ी सारे न्यूज़ आर्टिकल उन्होंने काफ़ी सारे इंटरव्यू में ऐसी चीज़ें बोली हैं कि उन्होंने बोला है कि disappointment of the C A, like ये द हिंदू का कटआउट उन्होंने बोला है कि Biden seeks restoration of people's rights in Kashmir and disappointment with the C A और एन आर सी, उन्होंने ओपनली बोला इंटरव्यूज में। एंड देन इसके आगे उन्होंने भी वही बोला है कि Biden से he will end the Trump tariff tariffs on the Chinese made goods, aide walks back in statement. So मतलब जो ट्रंप की जो ट्रेड वॉर वाली डील चल रही थी, मतलब ट्रेड वॉर चल रहा था चाइना के साथ में, उसको भी वो एंड कर देंगे और जो टैरिफ लगाया गया था चाइनीज मेड गुड्स का भी उसको भी एंड कर देंगे। मतलब इस यहाँ से पता, थोड़ा पता चल रहा है कि जो बाइडन का जो इमेज है चाइना के लिए वो थोड़ी सॉफ्ट है। सो इस चीज़ को माइंड में रखना पड़ेगा इंडिया को, अगर अपनी फॉरेन पॉलिसी चेंज करनी है यूएसए के हिसाब से तो इस चाइना के रोल का बाइडन वाला एंगल देखना पड़ेगा। सो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर अपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।